नमस्कार दोस्तों, जय माता दी सभी को। मैं नीटू आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Market Yaatra में। दोस्तों इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं निफ़्टी बैंकनिफ्टी कल 19 मार्च यानी कि मंगलवार को किस साइड मोमेंटम कर सकते हैं, कौन से लेवल पे हमको अपॉर्चुनिटी मिल सकती है, उसके पीछे का लॉजिक क्या है। साथ में ऑप्शन चैन एनालिसिस भी करेंगे ताकि कल के लिए मार्केट के क्रूशियल लेवल हमको पता लग जाए। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखिएगा ताकि काफ़ी कुछ आपको नया सीखने को मिले। <coughs> चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बैंक निफ़्टी का मैंने चार्ट ओपन किया है, 15 मिनट का टाइम फ्रेम है जो कि इंट्राडे के लिए बेस्ट होता है। कल की दोस्तों वीडियो में हमने डिस्कस किया था अगर मार्केट फ्लैट खुलती है, गैप डाउन खुलती है, अगर 46,400 के नीचे निकलती है तो हमको 46,100 46,000 तक एक मोमेंटम देखने को मिल सकता है डाउन साइड, और बिल्कुल मिला भी। लेकिन आज प्रॉब्लम पता है दोस्तों क्या हुई, आज हम जो कॉल, आज हमने पुट साइड जब प्लान किया था, हम जब ये ब्रेकडाउन हो रहा था दिन के लो का, तब हमने पुट साइड प्लान किया था। लेकिन आज मार्केट ने जो पहली 15-15 मिनट की 4 से 5 कैंडल हैं, ये इतने बड़ी बड़ी कैंडल बन गई कि एक कैंडल में कॉल साइड वालों का स्टॉप लॉस हिट, दूसरी साइड पुट वालों का स्टॉप लॉस हिट, फिर से कॉल साइड वालों का स्टॉप लॉस हिट, फिर से पुट साइड वालों का स्टॉप लॉस हिट। और ये ट्रैप है, मार्केट में चलता रहता है। हमने यहाँ पे पुट साइड प्लान किया था जिसमें हमारा 60-70 पॉइंट का स्टॉप लॉस गया शुरू में। अब आज मुझे भाई सच में ना दुख हुआ, मतलब मैं कभी शेयर नहीं करता हूँ कि, अ, सभी के साथ कुछ चीज़ें, लेकिन मुझे आज ना दुख हुआ क्योंकि ना कुछ लोग भाई ऐसे होते हैं जो जिनको ना पका पकाया चाहिए। जैसे कि मेरे पास स्टॉप लॉस हिट होने के बाद ना कुछ मैसेज आए, अ, कुछ वीडियो के नीचे कमेंट्स भी करते रहते हैं कि भाई एक दिन टारगेट हिट होता है, एक दिन स्टॉप लॉस हिट होता है, क्या चल रहा है, ये है वो। भाई मार्केट मेरे हाथ में थोड़ी है। अब देखो दुख इस चीज़ का होता है कि आज मुझे ना सच में ये रियलाइज़ हुआ कि इस दुनिया में ना कोई अगर ईमानदारी से काम करता है ना तो उसका, उसकी कोई वैल्यू नहीं है। मतलब जो लोग लोगों को ठग रहे हैं, लूट रहे हैं, हर पेड ग्रुप बेच रहे हैं, कॉल टिप्स बेच रहे हैं, उन्हीं, उनके आगे कोई कुछ नहीं बोलता। देखिए मैं ना कभी पेड ग्रुप रन करता हूँ, ना मैं कोर्स करने के लिए, आप खुद देख लीजिए जाके मैं कब बोला था। मैं कभी नहीं बोलता हूँ कि भाई आओ कोर्स भी करो, जब शुरू होता है बस तभी एक बार बोलता हूँ, ये एक या दो बार कि भाई बैच शुरू होने वाला है इस तारीख को। ना मैं स्पॉन्सर वीडियो बनाता हूँ, ना मैं कभी किसी चीज़ की एडवर्टाइजमेंट करता हूँ, ना मैं कोई कॉल टिप्स बेचता हूँ, और जो ज़रूरी चीज़ है वही मैं ग्रुप में पोस्ट करता हूँ। अब भाई मैं, आप खुद सोचिए, किसी ने ना ये नहीं पूछा कि भाई चलो कोई नहीं, स्टॉप लॉस हिट होने के बाद आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, स्टॉप लॉस हिट होने के बाद भी आप बुलिश नहीं हुए, क्योंकि जब हमारा स्टॉप लॉस हिट हुआ तभी भी मैंने 2-3 बार पोस्ट किया कि भाई डेटा नेगेटिव बना हुआ है, मार्केट गिर सकती है, और अगर हमारी स्टडी वापस से 400 की रेंज में आती है तो री एंट्री भी बन सकती है उसके अंदर। हालांकि वो कोई कॉल टिप्स नहीं होती है, पेपर ट्रेड करने के लिए वो स्टडी होती है, लेकिन कुछ ऐसे लोग हैं भाई जो व्यू मैच करते हैं या फिर वही स्ट्राइक प्राइस लेते हैं, जो भी कुछ करते हैं, वो इसलिए पता नहीं क्यों कहने आते हैं। फिर भी मैं पुट साइड ही मैंने बोला कि भाई 400 के आसपास फिर से आती है तो मार्केट गिर सकती है, फिर से मोमेंटम आ सकता है। और उसके बाद अगर किसी ने री एंट्री भी प्लान की होगी तो बिल्कुल डेढ़ सौ, दो सौ पॉइंट मिले भी होंगे, टारगेट भी हिट हुए दोनों, लेकिन किसी को कोई मतलब ही नहीं है। किसी ने मुझे ये नहीं पूछा कि भाई आपका स्टॉप लॉस हिट हो गया, आप मार्केट बुलिश चल रही थी, आप फिर भी पुट साइड कैसे बने रहे, इसका लॉजिक बताइए। और मार्केट गिरी भी 500-600 पॉइंट, तो इसका लॉजिक बताइए। कोई नहीं पूछता भाई इस दुनिया में ना, पता है ऐसे लोग हैं जिनको पका पकाया चाहिए, लॉजिक कोई नहीं पूछेगा। कुछ कुछ बोलने जरूर आ जाएंगे, अरे भाई प्रीमियम है, प्रीमियम फ्लक्चुएशन होती है, स्टॉप लॉस हिट हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। कई बार मुझे लगता है यार छोड़, स्टडी क्यों देनी, मेरे को क्या मिल रहा है। मैं इसी वजह से ना मेरे को अपने स्टूडेंट बहुत प्यारे लगते हैं। जो मेरे स्टूडेंट है ना, पाँच से पाँच हज़ार से ज़्यादा लोगों को मैं पढ़ा चुका हूँ, छः हज़ार के आसपास। 99% स्टूडेंट मुझे, अगर मेरी वीडियो कोई देख रहा है तो मैं उनको प्राउड करता हूँ उन पर। वो ना 99% स्टूडेंट मुझे प्यार करते, कभी मेरे को वो मतलब वो नहीं करेंगे कि भाई आप तो ये हो वो हो, हमेशा मुझे वो सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उन्होंने सीखा है, उनको पता है कि ये चीज़ें चलती हैं मार्केट में, और जब ट्रैप करती है मार्केट तो अच्छे अच्छों के स्टॉप लॉस जाते हैं। इसलिए मैं अपने सभी स्टूडेंट पे प्राउड करता हूँ। 99% स्टूडेंट मुझे बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हैं, कभी कुछ नहीं बोलते हैं, और इसलिए मैं कई बार स्टूडेंट को ही स्टडी देता हूँ। तो मैं अगर आप सबका सपोर्ट होगा तो भाई मैं दे दूंगा स्टडी, वरना तो अपना आप खुद के दम पर भी कर सकते हो। मैं भी भाई डेटा अपडेट कर सकता हूँ, कभी भी गलत नहीं जाऊँगा, ठीक है। मैं इसलिए देता हूँ स्ट्राइक प्राइस ताकि लोगों को चूज करनी आ जाए, लोगों को टारगेट चूज करना आ जाए, लोगों को आइडिया सा लग जाए। और ना मेरे को कोई मिल नहीं रहा है, कुछ मिल नहीं रहा उन लोगों से जो मैं स्टडी पोस्ट कर रहा हूँ, सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, फ्री ऑफ कॉस्ट पोस्ट करता हूँ। तो कोई नहीं, चलिए चलता रहता है भाई, शेयर मार्केट में करो, सपोर्ट करते रहेंगे लोग तो कुछ कर लेंगे, वरना हमको क्या पड़ी है भाई, हमको भी कुछ नहीं पड़ी है। जाओ उनके पास जो आपको पेड ग्रुप बेच रहे हैं दस दस बीस बीस हज़ार रुपये में महीने के। अब बैंक निफ़्टी का देखते हैं, कल मैं आपको कौन सी स्टडी थी वो भी दिखाऊंगा, सुबह से दिखाऊंगा आज हमने क्या डिस्कस किया था, उससे भी आपको काफ़ी सीखने को मिलेगा। बैंक निफ़्टी की दोस्तों क्लोजिंग आई है छियालीस हज़ार पाँच सौ पचहत्तर पे। अब आप लेवल देखिए कैसे काम कर रहे हैं। छियालीस हज़ार चार सौ के नीचे हमने छियालीस हज़ार, छियालीस हज़ार सौ इस टारगेट के लिए पुट साइड प्लान किया था। इसका ब्रेकडाउन होने के बाद बिल्कुल मिला, अच्छा स्विंग भी मिला। ये देखिए, बस हमारी थोड़ी सी टाइमिंग गलत थी, लेकिन जब दूसरी बार हमने टाइमिंग सुधारी तो उसमें टारगेट भी मिला। अब अपर साइड देखिए, जब यहां से मार्केट रिकवरी करना शुरू किया है, बल्कि ये बात भी मैं सुबह के व्यू में बोला था, तो जब यहां से मार्केट रिकवरी शुरू किया तो ये लेवल मैंने आपके सामने दो तीन बार पोस्ट भी किया था कि भाई छियालीस हज़ार सात सौ के ऊपर जब तक ना निकल जाए, जब तक अच्छे से ब्रेकआउट ना दे, तब तक बुलिश मत होना। और आप अगर देखोगे तो इसके पास जाके ही मार्केट साइडवेज हुई है। तो लेवल अच्छे से काम करते हैं, पेशेंस होना चाहिए, लेकिन जब तक आप ना खुद नहीं सीखोगे ना कुछ चीज़ों को, तब तक आप अगर किसी को फॉलो भी करोगे तो कुछ नहीं हो सकता है, क्योंकि आप खुद नहीं आइडिया लगा पाओगे, अपने ज्ञान को थोड़ा सा मिक्स नहीं कर पाओगे।
अब बैंक निफ़्टी ने ना अपना एक अच्छा जोन बनाया है, लास्ट के दो घंटे तीन घंटे तक मार्केट बिल्कुल साइडवेज रही है। तो अगर बैंक निफ़्टी कल इसके बीच में खुलती है ना, फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद अगर ये फिर से छियालीस हज़ार सात सौ के ऊपर निकल के कोई स्विंग बनाती है तो टारगेट हमारा सैंतालीस हज़ार का, सैंतालीस हज़ार सौ का ये हो जाएगा। मैं पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के one is to two, one is to three target के लिए मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। अब पुट साइड नहीं जा सकते, पुट साइड कब जा सकते हैं? यहाँ पे दोस्तों एक बाइंग एरिया बन गया जो कि छियालीस हज़ार तीन सौ का लेवल है। ये क्या बन गया, इसको आप अपने चार्ट में मार्क कर सकते हो, ये बाउंस बैक एरिया बन गया है बैंक निफ़्टी के लिए। तो जब अगर बैंक निफ़्टी फ्लैट खुलती है, डाउन साइड आना शुरू होती है, तो 500 के नीचे निकलने पर फास्ट मोमेंटम हो सकता है छियालीस हज़ार तीन सौ तक। ये कैप्चर होना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन फिर यहाँ पे अगर कोई बुलिश कैंडल बन गई ना इस तरीके की, या फिर यहाँ पे आके कोई डब्ल्यू पैटर्न बन गया, चाहे पाँच मिनट में बने, तो मार्केट यहाँ से बाउंस कर सकती है, रिकवरी कर सकती है। दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के, बल्कि यहाँ से मैं कॉल साइड जाना पसंद करूंगा वापिस से छियालीस छः सौ सात सौ के टारगेट के लिए। अब पुट साइड हम तभी जा सकते हैं जब बैंक निफ़्टी फ्लैट खुले, गैप डाउन बड़ा खुल जाए छियालीस हज़ार चार सौ के आसपास, और ये तीन सौ के नीचे निकल के इस तरीके का अगर कोई रिटेस्ट कर दे, केवल इसी सिचुएशन में मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा इस स्विंग के ऊपर, या फिर पचास साठ पॉइंट का स्टॉप लॉस डाल के वापस से छियालीस हज़ार के टारगेट के लिए मैं पुट साइड जाना पसंद करूंगा, यानी कि दो सौ तीन सौ पॉइंट तीन सौ के नीचे निकल के स्विंग बनाती है तो एक अच्छा मोमेंटम हमको मिल सकता है। अगर दोस्तों गैप अप खुल गई तो इस लेवल को जो कि सैंतालीस हज़ार का लेवल है, एक साइकोलॉजिकल लेवल है भाई, इसको भी याद रखना, क्योंकि यहाँ पे 200 दिन का मूविंग एवरेज भी है। अगर इसके बीच में बैंक निफ़्टी खुलती है तो कल फिन निफ़्टी के एक्सपायरी है, दोनों को ये साइडवेज रख सकते हैं। लेकिन अगर खुल के हल्का फुल्का गैप अप खुलती है छियालीस हज़ार आठ सौ के आसपास, थोड़ा सा इंतजार करेंगे, अगर ये नीचे आती है गैप फिल करके वापस दिन का हाई ब्रेक करती है तो वहीं हमारा टारगेट हो जाएगा। मैं दिन का लो स्टॉप लॉस डाल के कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। और अगर बड़ा गैप अप खुल जाए फिर, फिर ब्रेक करने देना आप सैंतालीस हज़ार के लेवल को, और एक ऐसा स्विंग बनने देना, गैप अप खुले दो सौ दिन के मूविंग एवरेज को भी ब्रेक कर दे, सैंतालीस हज़ार के लेवल को भी ब्रेक कर दे और स्विंग बना दे, तब हम कॉल साइड प्लान कर सकते हैं, क्योंकि ऑलरेडी मोमेंटम जा चुका होगा अगर ज़्यादा गैप अप खुल गई तो। I hope दोस्तों आपको ये पॉइंट समझ में आए होंगे। चलिए निफ़्टी को देखते हैं। इससे पहले मैं आपको एक बार आज सुबह का व्यू भी पढ़ाऊंगा, आप एक्यूरेसी देखना, टाइमिंग मिस होने की वजह से कई बार दिक्कत हो जाए। आप एक बार सुबह का व्यू देखिएगा दोस्तों, मार्केट आज गैप डाउन ओपन हो रही है, लेकिन अभी तक का डेटा पॉजिटिव बना हुआ है और मार्केट गैप डाउन होते ही मार्केट ने रिकवरी की थी। पहली कैंडल रिकवरी की थी, दूसरी कैंडल रेड कलर की थी, तीसरी कैंडल फिर रिकवरी की थी। फिर मैंने क्या बोला, पॉजिटिव भले ही बना हुआ हो लेकिन एकदम से बुलिश नहीं हो सकते हैं। अगर मार्केट रिकवरी भी करती दिखे तो इंतजार करना, क्योंकि लो को टच करके, यानी कि दिन कल के लो को टच करके या गैप फिल करके वापस गिर सकती है। इसलिए जब तक जहां कल का हाई बंद, जहां कल बंद हुई थी उसके ऊपर निकलकर स्विंग नहीं बना देती, तब तक हम बुलिश नहीं बन सकते, क्योंकि ट्रैप हो सकता है। और गिरावट से तो हम शुरू में, इसलिए हम ये पुट साइड स्टडी, और ये पाँच मिनट में हो गया स्टडी का स्टॉप लॉस वगैरह ही पाँच मिनट में हिट हुआ, क्योंकि थोड़ा सा फास्ट मोमेंटम था।
फिर मैंने देखिए पोस्ट किया दस बज के दस मिनट पे कि Nifty bank Nifty both data negative बना हुआ है, छियालीस सात सौ के ऊपर निकलने पर ही थोड़ा पॉजिटिव बना बना जा सकता है और छियालीस हज़ार तीन सौ अस्सी नब्बे के नीचे निकलने पर छोटे स्टॉप लॉस के साथ री एंट्री प्लान कर सकते हैं। फिर मैंने ये भी पोस्ट किया था कि भाई चार सौ के आसपास रिस्की व्यू रखने वाले के जो रिस्की व्यू रखते हैं चार सौ के आसपास हमारी स्टडी फिर से आती है तो फिर से मैं प्लान करने की कोशिश करूंगा। और फिर देखिए बहुत गिरी और इसने 625 का पता नहीं 620 का शायद इसने हाई भी लगाया, ठीक है। और फिर मैंने बोला तो फिर भी मैंने बोला जब मार्केट रिकवरी करी तब भी मैंने बोला बुलिश मूव के लिए छियालीस सात सौ के ऊपर ही अच्छा ब्रेकआउट आएगा तो प्लान कर सकते हैं, अदरवाइज ट्रैप हो जाओगे। अब ये कोई पैसे नहीं ले रहा हूँ भाई मैं इन चीज़ों के, ये जो और ना मैं अपने पास से बना के ये चीज़ें बोल रहा हूँ, सुबह का व्यू देता हूँ, अपने एक्सपीरियंस से देता हूँ, इधर उधर से डेटा इकट्ठा करके देता हूँ। सुबह मार्केट जब दिन में भी चल रही होती है तब डेटा क्या बोल रहा है, जो मेरी नॉलेज है उसको इकट्ठा करके भाई। और आप अगर डेटा को देखोगे तो ज़्यादातर बहुत अच्छी एक्यूरेसी है इसकी, मैंने खुद फील किया इस चीज़ को। तो डोमेन, पब्लिक डोमेन से जो डेटा उसको उठा के एक जोड़ जबाड़ के फिर मैं बताता हूँ कि भाई डेटा कैसा बना हुआ है, ब्रेकआउट वगैरह चार्ट वगैरह देख के अच्छा काम भी करता है, स्टडी भी मैं पोस्ट कर देता हूँ। अब मुझे आप ये बताओ कि मुझे क्या मिल रहा है, कुछ नहीं मिल रहा है। मेरी इनकम का सोर्स भाई मेरी ट्रेडिंग है, मैं इन्वेस्टमेंट करता हूँ, मैं स्विंग ट्रेड करता हूँ, मैं अपने स्टूडेंट को कोर्स में, मेरे ज़्यादातर स्टूडेंट आते निफ़्टी बैंकनिफ्टी को देख के, लेकिन वो कन्वर्ट हो जाते हैं कैश में, क्योंकि उनको स्विंग में अच्छा प्रॉफिट होता है। शेयर में काम करते हैं हम, स्विंग में काम करते हैं, तो ट्रेडिंग से अच्छा ठीक ठाक इनकम है। प्लस जो मेरे लिंक से डीमेट अकाउंट ओपन करते हैं वहाँ से थोड़ा बहुत कमीशन आ जाता है जो मेरे को मेरी हेल्प करे, और उन्हीं लोगों की वजह से मैं काम कर रहा हूँ भाई, वरना कुछ लोग तो ऐसे हैं वो बस वो लोग अगर सपोर्ट करें, इसलिए मैं फैमिली ग्रुप बनाने का प्लान कर रहा हूँ कि ताकि फालतू की भसड़ से मैं निकल जाऊँ और अपने जो मेरे सच में सपोर्ट कर रहे हैं मुझे उनके साथ मैं काम करूँ, वो मेरी हेल्प कर सके, मैं उनकी हेल्प कर सकूँ। तो वही है। अब इस ये कोई पेड ग्रुप नहीं है भाई, अगर आप ज्वाइन भी करना चाहो तो मैं हज़ार बार बोल चुका हूँ भाई, मत आना कॉल टिप्स के लिए, मत लेना इसको, आप कॉल टिप्स मत मान के चलना, खाली अपने नॉलेज को मिक्स करना। मेरा क्या व्यू है मैं पर्सनल व्यू शेयर कर रहा हूँ, कॉल टिप्स के लिए मत आना भाई। हाँ, जो मेरे से बन पड़ता है पोस्ट करने की इस ग्रुप में कोशिश करता हूँ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन लिंक से ही ज्वाइन करना है। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा, नहीं तो कमेंट में पिन कर दूंगा, क्योंकि अगर आप सर्च भी करोगे ना भाई इस लोगों से, इस नाम से बहुत सारे फ्रॉड चैनल हैं, उनके सब्सक्राइबर आपको हमसे तीन चार गुना ज़्यादा दिख जाएंगे, लेकिन वो बोट सब्सक्राइबर है, फेक सब्सक्राइबर है, उनकी पोस्ट पर आपको सैंतालीस हज़ार पचास हज़ार ऐसे व्यूज़ नहीं मिलेंगे क्योंकि वो बोट सब्सक्राइबर है। तो भाई देखिए, ना मेरा कोई पेड ग्रुप है, ना मेरा कोई व्हाट्सअप ग्रुप है, ना मेरा कोई इन्वेस्टमेंट प्लान है, ना मैं कॉल टिप्स एडवाइस देता हूँ। प्लीज़ मेरे नाम से भाई एक धेला ना दे किसी को कॉल टिप्स के लिए। चलिए निफ़्टी को देखते हैं, और इतना बो, डेली बोलता हूँ वीडियो में, फिर भी अगर कोई देगा तो भाई अब मैं क्या कर सकता हूँ। अब निफ़्टी को देखिए, निफ़्टी इतना नेगेटिव नहीं थी जितना बैंक निफ़्टी नेगेटिव थी। निफ़्टी में हम ये स्विंग ब्रेक होने पर पुट साइड प्लान करने वाले थे, इसके नीचे कोई स्विंग बनता तो हम बोले थे कि फॉलो थ्रू मिल जाएगा, लेकिन निफ़्टी इतना नेगेटिव नहीं थी। अब आप इसके इसके ऊपर हमने क्या किया था, कॉल साइड का प्लान किया था। अब 200 दिन का मूविंग एवरेज दोस्तों थोड़ा सा नजदीक है, क्लोजिंग आई है बाईस हज़ार पचपन पे। तो अगर दोस्तों निफ़्टी फ्लैट खुलती है ना, फ्लैट खुलने के बाद अगर ये वापस से बाईस हज़ार के नीचे आती है, मान लीजिए बाईस हज़ार के नीचे आ गई, और यहाँ पे ना इसको समय बिताना चाहिए क्योंकि ये इंपॉर्टेंट सपोर्ट है। यहाँ पे अगर ये समय बिता के फिर से इक्कीस हज़ार नौ सौ के नीचे निकलती है तो हम पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के तकरीबन सौ डेढ़ सौ पॉइंट के टारगेट के लिए पुट साइड प्लान कर सकते हैं, अदरवाइज नहीं करना है। अगर इसके अलावा कोई सिनेरियो नहीं दिखे तो भाई मैं नहीं करूंगा, बाकी आप देख सकते हो, क्योंकि ये बाउंस बैक एरिया बाईस हज़ार का लेवल, मैं इसको मार्क भी कर देता हूं ऊपर, ये वाला एरिया बैंक निफ़्टी के अंदर ये इक्कीस हज़ार नौ सौ नब्बे और बाईस हज़ार का लेवल क्या है, बाउंस बैक एरिया है। एक डाउट हम और दूर कर देता हूँ। बहुत सारे लोग बोलते हैं कि सर डेटा कैसे देखते हो, हमको ही बता। भाई डेटा एक चीज़ से नहीं देखा जाता, चार्ट देखना पड़ता है, breakout, breakdown, PCR, option chain, बहुत सारी चीज़ें देखनी पड़ती है, सबको मिला के बनाया जाता है। हाँ, कोर्स में उसको मैं सिखाता हूँ, कोशिश करूंगा मैं आपको आने वाली कुछ वीडियो में भी सिखाने की, लेकिन ब्रीफली तभी सीख पाओगे जब आप महीने भर तक उसको सीखोगे, सारी चीज़ें जब आप सीखोगे, क्योंकि अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है, ठीक है। और कि, किसी को लगता है कि वो काम का नहीं है तो भाई फिर आपको जरूरत भी नहीं है सीखने की, आप अपनी स्ट्रेटजी से काम कर सकते हो। अब इसके नीचे बाईस हज़ार के या फिर इक्कीस हज़ार नौ सौ नब्बे के नीचे अगर कोई स्विंग बनता है तभी हम पुट साइड प्लान कर सकते हैं। और अगर फ्लैट खुलती है, फ्लैट खुलने के बाद अगर ये फिर से बाईस हज़ार सौ के ऊपर निकल के दो सौ दिन के मूविंग एवरेज को टच करके थोड़ा सा नीचे आके फिर से बाईस हज़ार एक सौ बीस, एक सौ तीस के ऊपर अगर निकलती है तो एक अच्छा टारगेट हमको अपर साइड देखने को मिल सकता है। मैं पंद्रह बीस पॉइंट का एसएल डाल के कॉल साइड जाना पसंद करूंगा। और गैप डाउन खुलती है तभी भी दोस्तों बाईस हज़ार नौ सौ, सॉरी इक्कीस हज़ार नौ सौ पचास के नीचे ही हम प्लानिंग कर सकते हैं। और गैप अप अगर खुलती है तो डिपेंड करता है कहाँ पे खुल रही है। अगर बाईस हज़ार एक सौ पचास साठ के आसपास खुल रही है, दो सौ दिन के मूविंग एवरेज के आसपास, एक बार इसको टेस्ट होने देना, थोड़ा सा नीचे आके गैप फिल करने देना। अगर ये फिर से दिन का हाई ब्रेक करेगी तो अच्छा स्पेस है ऊपर बाईस हज़ार दो सौ अस्सी तीन सौ तक स्पेस है, हमको एक मोमेंटम मिल सकता है, लेकिन उसके लिए आपको इंतजार करना पड़ेगा। अब मैं एक बार ऑप्शन चेन दिखा देता हूं आपको निफ़्टी का और बैंक निफ़्टी का। निफ़्टी का ऑप्शन चेन में आपको बाईस हज़ार राउंड लेवल है, साइकोलॉजिकल लेवल है, नब्बे हज़ार तेजड़िए बैठे हैं, चौहत्तर हज़ार मंदड़िए बैठे हैं। अगला जो रेजिस्टेंस है बाईस हज़ार सौ पे है, सत्तर हज़ार ये है, सैंतीस हज़ार ये है। तो अगर बाईस हज़ार सौ के ऊपर निकलना शुरू करती है तो ये लोग ट्रैप हो जाएंगे। और अगला रेजिस्टेंस बाईस हज़ार दो सौ पे है, एक लाख दो हज़ार का ओपन इंटरेस्ट है, यहाँ तक का हमको टारगेट देखने को मिल सकता है। डाउन साइड की बात करो तो वहीं राउंड लेवल है, बाईस हज़ार के नीचे अगर निकलती है तो पहला टारगेट नौ सौ, दूसरा टारगेट आठ सौ का हमको देखने को मिल सकता है। लेकिन दस बजे के बाद ही हम ऑप्शन चैन को देखेंगे किस साइड प्रीमियम बन रहे हैं, डेटा किस साइड बन रहा है, तभी हम मैं, मैं अपडेट कर दूंगा आपको अगर मुझे ठीक ठाक लगा तो अपडेट करने लायक। तो बैंक निफ़्टी में देखिए छियालीस हज़ार पाँच सौ है, इंपॉर्टेंट सपोर्ट है भाई, चार्ट में भी दिख रहा था, एक पाँच सौ चार सौ सपोर्ट है, एक लाख पंद्रह हज़ार तेजड़िए बैठे हैं, एक लाख तीन हज़ार मंदड़िए बैठे हैं।
हालांकि कांटे की टक्कर है, लेकिन ये, ये इसके ऊपर यानी कि बाईस छियालीस हज़ार छः सौ सात सौ इसके ऊपर कोई स्विंग बनाना शुरू कर दिया तो बहुत सारे लोग ट्रैप हो जाएंगे और मार्केट में शॉर्ट कवरिंग देखने को मिल सकती है और हमको सैंतालीस हज़ार का टारगेट देखने को मिल सकता है। अगला रेजिस्टेंस, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस सैंतालीस हज़ार ही है। और अगर 500 के नीचे निकल के स्विंग बनता है तो फिर ये लोग ट्रैप हो जाएंगे, मार्केट वापस से छियालीस हज़ार के लेवल को भी टच कर सकती है। तो दोस्तों ये वीडियो थी ऐसी, आपको लेवल समझ में आ गए होंगे तो वीडियो को दोस्तों अच्छी लगी हो तो शेयर जरूर कीजिएगा ताकि ज़रूरतमंद लोगों तक आसानी से पहुंच जाए। और मार्केट नित्या ग्रुप को आप ज्वाइन कर सकते हो, स्विंग स्टडी, हालांकि मैं थोड़ा सा अपडेट कम हूँ अभी वहाँ पे, आने वाले समय में हो जाऊँगा, थोड़ा सा पर्सनल इश्यू चल रहा है। तो वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और शेयर जरूर करना ताकि जरूरतमंद लोगों तक आसानी से पहुँच जाए। अपना कीमती समय निकाल कर देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ रहे। मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, जय माता दी, जय हिंद।